नमो नारायण, नमो नारायण। जय गौ माता, वंदे मातरम। आप भारती को प्रणाम और हृदय से ओम शम शनिश्चराय। फिर दर्शकों, मित्रों, साथियों, आपके विचार और आपका व्यवहार, विचार और व्यवहार ये हमारे जीवन रूपी बगीचे के दो वो फूल है जो हमारे व्यक्तित्व को महका देते हैं। इसलिए विचार में पवित्रता हो, व्यवहार शालीनता से भरा हो तो जीवन सदा खुशियों से भरा रहता है। साथियों, ओम नमो नारायण। नक्षत्र गणनाओं के हिसाब से क्या संकेत दे रहा है बारह के बारह राशियों के लिए, ये आपका मंथली राशिफल है, मासिक राशिफल है। दर्शकों, मित्रों, साथियों, पावन पितृपक्ष की समाप्ति के साथ अक्टूबर 2024 का महीना आरंभ हो रहा है। 2 अक्टूबर को सर्व पितृ श्राद्ध है, साथ ही राष्ट्रपिता महात्मा गांधी की जयंती भी है और इसके साथ ही 3 अक्टूबर से शारदीय नवरात्रों का प्रारंभ है। 12 अक्टूबर को विजयदशमी का त्योहार है और उसके साथ ही नवरात्रों का समापन होगा। 20 अक्टूबर को माता बहनों के लिए बहुत अद्भुत त्योहार है, वो है करवा चौथ। 20 अक्टूबर को करवा चौथ का व्रत है। 24 अक्टूबर को होली अष्टमी का व्रत है और 29 अक्टूबर को धन त्रयोदशी है। 31 अक्टूबर को नरक चतुर्दशी और है। अक्टूबर का महीना समाप्त हो जाएगा। क्या कुछ खास करें इन शारदीय नवरात्रों में कि आपके घर में मां लक्ष्मी का आगमन हो और धन की बरसात और मिले कष्टों से छुटकारा। इसकी चर्चा हम राशिफल के साथ करेंगे, लेकिन इससे पहले हम जानते हैं अक्टूबर के महीने में ग्रह नक्षत्रों की स्थिति। अक्टूबर के महीने में 5 ग्रह प्रभावित होंगे। सबसे पहले 9 अक्टूबर को देवगुरु बृहस्पति वृषभ राशि में वक्री होंगे। 12 राशियों पर क्या प्रभाव पड़ेगा ये वीडियो Gurumantra With Daati Maharaj पर आपको मिल जाएगा। 10 अक्टूबर को बुधदेव तुला राशि में संचरण करेंगे। 13 अक्टूबर को शुक्रदेव वृश्चिक राशि से संचरण करेंगे। 17 अक्टूबर को सूर्यदेव अपनी राशि, 17 अक्टूबर सूर्यदेव अपनी नीच राशि तुला में संचरण करेंगे और 20 अक्टूबर को मंगलदेव अपनी नीच राशि कर्क से संचरण करेंगे और 29 अक्टूबर को बुधदेव का संचरण वृश्चिक राशि में रहेगा। यह था अक्टूबर 2024 का ग्रह योगायोग। अब बात करते हैं कि बारह बारह राशियों के लिए अक्टूबर 2024 का महीना नक्षत्र गणनाओं के हिसाब से कैसा रहेगा, ग्रह नक्षत्रों की राशि परिवर्तन का किस क्षेत्र में क्या प्रभाव देखने को मिलेगा, किन किन क्षेत्रों में विशेष सावधानी बरतनी पड़ेगी, क्या भाग्य आपके पक्ष में दस्तक देगा, क्या आपके लिए भाग्य उदय का कोई खास उपाय है इस महीने। इन विषयों पर नक्षत्र गणनाओं के आंकलन के साथ साथ मैं अपने विचार भी आपके साथ बांटूंगा। साथ ही प्रयास करूंगा कामकाज, कारोबार, नौकरी, समाज, परिवार, स्वास्थ्य और शिक्षा के हिसाब से कैसा रहेगा अक्टूबर 2024 का महीना, विस्तार से चर्चा करूंगा और मोटा मोटा भी बताऊंगा। ये जो राशिफल है वो आपके चंद्र राशि पर आधारित होगा। राशिफल पुरुषों के लिए भी है, महिलाओं के लिए भी है, बुजुर्गों के लिए, बच्चों के लिए भी होगा। आप लगन कुंडली से भी ये राशिफल देख सकते हैं। जैसे यदि आपकी मेष राशि है, ये राशिफल आपके लिए वैसा ही रहेगा, सटीक रहेगा। और आपका मेष लगन है तो भी राशिफल आपके लिए सटीक रहेगा, लेकिन चंद्र राशि से देखना ज्यादा अनुकूल रहता है। इन सब राशियों के साथ साथ भाग्य आपकी पक्ष में दस्तक दे और आपकी परेशानियों का निवारण हो, विशेष नवरात्रों के उपाय भी राशिफल में बताऊंगा। नमो नारायण, नमो नारायण। मित्रों और साथियों, चक्र की ग्यारहवीं राशि यानी कुंभ राशि, राशि चक्र की ग्यारहवीं राशि यानी कुंभ राशि के लिए नक्षत्र गणनाओं के आधार से अक्टूबर 2024 के महीने में राशिफल का क्या संकेत मिल रहा है कुंभ राशि वालों के लिए, अक्टूबर 2024 के महीने की राशिफल की चर्चा करूंगा। लेकिन उससे पहले मेरी कुछ अनुभव की बातें कुंभ राशि वालों। कुंभ राशि वाले भाई बहन अपने आसपास की दुनिया को सुधार कर उसे रहने लायक एक अच्छी जगह बनाना पसंद करते हैं। एक सच्चे अर्थों में मानवीय गुणों से भरपूर होती है कुंभ राशि। उन्नतिशील आधुनिक विचार और उन्नतिशील आधुनिक जो अपने विचारों पर चलते हैं और जल्दी दूसरे लोग भी इनसे जुड़ जाते हैं, क्योंकि इनके विचार बड़े आधुनिक होते हैं और बड़े उन्नतिशील होते हैं। एक बेहतर समाज बनाने का प्रयास कुंभ राशि के लोग करते हैं। इनकी मित्रता का दायरा काफी बड़ा होता है। कुंभ राशि की जातक मानव जातों के प्रति प्यार, समाज की बेहतरी के लिए कुछ भी कर सकते हैं। मेरी बात को ध्यान से सुन, सुनिएगा मित्रों। ये बड़े निष्पक्ष होते हैं, आधुनिक विचारधारा और व्यवहारिक होते हैं। अपने विचार, जीवन और गति की स्वतंत्रता पसंद करते हैं। अक्सर महान आविष्कार और तकनीकी और विशेषज्ञ भी साबित होते हैं। अपने हर समय के बदलते विचारों की वजह से ये कभी-कभी सनकी साबित भी हो जाते हैं। अलग सोच रखते हैं और अलग सोच रखने वालों से कुंभ राशि के लोग संबंध नहीं बना पाते। सहानुभूति, संवेदनशीलता, दार्शनिकता, दोस्ताना, ये कुंभ राशि के अद्भुत गुण है और एक मजबूत कौशल होता है। ये जानबूझकर अपने आप में खोए रहते हैं। ये ज्यादा लोगों में भीड़ भाड़ में रहना भी पसंद नहीं करते। ये अद्भुत राशि है साथी। ईमानदारी का दूसरा नाम कुंभ राशि। अपनी साथी के प्रति बहुत ईमानदार। अब अक्टूबर 2024 का महीना इनके लिए कैसा रहेगा, इसके लिए बात ग्रह गोचर की, तो देखते हैं ग्रह गोचर किस प्रकार की स्थिति बना रहे हैं अक्टूबर 2024 के महीने में। थोड़ा इसको समझ लेते हैं। कुंभ राशि वालों राशि अधिपति शनिदेव अपनी मूल त्रिकोण राशि कुंभ में वक्री अवस्था में लगन भाव से सस नामक पंच महापुरुष योग में संचरण करेंगे। शनिदेव की तीसरी दृष्टि तीसरा भाव, सप्तम दृष्टि सप्तम भाव और दसम दृष्टि दसम भाव पर रहेगी। सूर्यदेव, बुधदेव, केतुदेव कन्या राशि अष्टम भाव में संचरण करेंगे। 10 अक्टूबर को बुधदेव तुला राशि नवम भाव में संचरण करेंगे, जहां शुक्रदेव पहले से विराजमान है। 13 अक्टूबर शुक्रदेव वृश्चिक राशि दसम भाव में, सत्रह अक्टूबर सूर्य अपनी नीच राशि तुला से नवम भाव में संचरण करेंगे और उनतीस अक्टूबर को बुध देव वृश्चिक राशि दसम भाव में संचरण करेंगे। मंगल देव माह के आरंभ में मिथुन राशि पंचम भाव में संचरण करेंगे और 20 अक्टूबर से मंगल देव नीच राशि कर्क में छठे भाव से संचरण करेंगे। बृहस्पति देव माह के आरंभ से अंत तक वृषभ राशि चतुर्थ भाव, 9 अक्टूबर से बृहस्पति देव वृषभ राशि वक्री अवस्था में संचरण करेंगे और राहु देव मीन राशि दूसरे भाव से संचरण करेंगे। ये है कुंभ राशि वालों के लिए अक्टूबर के महीने में ग्रह योगायोग। अब मोटा मोटा इन ग्रहों को मैं देखूं तो कुंभ राशि वालों के लिए अक्टूबर का महीना मिला जुला रहेगा। कामकाज, नौकरी, व्यवसाय को लेकर कभी घी घना तो कभी मुट्ठी चना। महत्वपूर्ण निर्णय में जल्दबाजी नहीं ले तो अच्छा रहेगा। इस महीने कुंभ राशि वालों को पारिवारिक सदस्यों की सलाह पर गौर करना बहुत जरूरी होगा। आप व्यवसाय में है, चाहे कामकाज है, चाहे नौकरी है, तो व्यवसायी और कर्मचारियों को सफलता के लिए इस महीने कड़ी मेहनत, कठिन परिश्रम, संघर्ष का सामना करना पड़ेगा। पारिवारिक मसले थोड़े उलझते हुए नजर आ रहे हैं मुझे। स्वास्थ्य संबंधी समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है। माह के उत्तरार्ध में जीवन संबंधी बहुत सी परेशानी से आपको मुक्ति मिलेगी। कैरियर और एजुकेशन के महत्वपूर्ण मसले थोड़े से सोच विचार कर करेंगे तो अच्छा रहेगा। अक्टूबर, अक्टूबर का महीना सावधानी का संकेत दे रहा है जरूर, लेकिन मेहनत, परिश्रम, संघर्ष का पूर्ण फल मिलेगा। बस संयम और धैर्य से काम करें। तथाकथित मित्रों से सावधान रहे। खान पान और रात्रि भ्रमण में विशेष सावधानी बरतना बहुत जरूरी है, यानी स्वास्थ्य को लेकर लापरवाही नहीं करें। ये मोटा मोटा कुंभ राशि वालों के लिए अक्टूबर 2024 के महीने का संकेत है। लेकिन जब ये ग्रह योगायोग आपस में दृष्टि और युति संबंध बनाएंगे तब कुंभ राशि वालों के लिए कामकाज, कारोबार, नौकरी, परिवार, समाज, स्वास्थ्य और शिक्षा के हिसाब से क्या प्रभाव डालेगा, इस विषय पर बात करूंगा। साथ ही तीन अक्टूबर से शारदीय नवरात्र प्रारंभ है, तो माई की कृपा कैसे मिले, माँ भगवती का आशीर्वाद कैसे मिले और धन प्राप्ति कैसे हो, ये उपाय भी बताऊंगा। लेकिन उससे पहले सब कामकाज, कारोबार और नौकरी और आर्थिक। कुंभ राशि वालों के लिए अक्टूबर का महीना परिश्रम से पूर्ण लाभ और मनोनुकूल सफलता प्राप्ति का संकेत दे रहा है। यानी चाहे वो व्यापार हो, चाहे नौकरी हो, चाहे परिवार या चाहे समाज, आपको सफलता चाहिए तो आपको मेहनत करनी होगी, आपको परिश्रम करना होगा। माह के आरंभ में अपनी मूल त्रिकोण राशि कुंभ में विराजमान वक्री शनिदेव की तीसरी दृष्टि पराक्रम भाव पर है, सप्तम दृष्टि व्यापार भाव है और दसम दृष्टि कर्म स्थान पर है। और इस समय शनिदेव बहुत ही शुभ अवस्था में संचरण करें तो नौकरी में जो लोग हैं उनके लिए अच्छा संकेत है। पिछली नौकरी संबंधी परेशान से छुटकारा मिलेगा। नौकरी में एक से अधिक अवसर प्राप्त होंगे। मैनेजमेंट और सचिव जैसे पदों पर विराजमान लोगों के लिए ये संपूर्ण समय लाभ, सफलता और मान सम्मान की प्राप्ति का संकेत दे रहा है। इस समय आप अवसरवादी बने, नहीं तो बाद में मौका हाथ से निकल सकता है। आप उच्च प्रशासनिक हैं, आप उच्च प्रशासनिक सेवाओं में कार्यरत हैं या सरकारी नौकरी पर है या उच्च पदों पर काम कर रहे हैं, राजनेता है, थोड़ी सी मेहनत, थोड़ा सा परिश्रम, थोड़ा सा पुरुषार्थ आपके दारिद्र्य को दूर कर सकता है।
आपके मान सम्मान, यश और कीर्ति में बढ़ोतरी करेगा। कार्य क्षमता में बढ़ोतरी होगी। कार्य की क्वालिटी में अभूतपूर्व बदलाव देखने को मिलेगा। धैर्य और संयम से काम करने में आपका आत्मविश्वास बढ़ेगा और उठा पटक उठा पटक और उहापोह से पीछा छूटेगा। कारोबार में पूर्ण सफलता मिलेगी। लेकिन माह के आरंभ में सप्तम सूर्यदेव अष्टम भाव में विराजमान होने के कारण मन में थोड़ा सा द्वंद्व रहेगा। द्वंद्व को अपने ऊपर हावी नहीं होने देना और द्वंद्व आपने रखा तो अड़चने और अवरोधों से मन खिन्न रह सकता। माह के उत्तरार्ध में नए कारोबारी संबंध बनेंगे, रोजगार संबंधी परेशान से मुक्ति मिलेगी, कारोबार में लाभ मिलेगा, योजनाओं का नई योजनाओं का लाभ मिलेगा और व्यवसाय में उन्नति के अवसर प्राप्त होंगे। मेडिसिन, लकड़ी का काम, इंश्योरेंस, फोटोग्राफी, खेती संबंधी कारोबार के अलावा property sale purchase, jewellers, financer का काम करने वाले, ग्रोसरी का काम करने वाले, इन लोगों को भी विशेष लाभ और सफलता का संकेत है। यदि आप कृषि संबंधी दवाओं का काम करते हैं तो मुनाफा अच्छा मिलेगा, लेकिन थोड़ी सी मेहनत है, थोड़ा सा संघर्ष है, चुनौतियां हैं, लेकिन लाभ मिलेगा। अपने आत्मविश्वास में कमी नहीं होने देना। यदि आपने आत्मविश्वास में कमी रहेगी तो आपकी कार्य क्षमता घट सकती है, इस बात पर ध्यान दें। अपनी कार्य अपनी क्षमता के अनुसार मेहनत, परिश्रम, संघर्ष करेगा, सफलता जरूर मिलेगी। कुंभ राशि वालों के लिए अक्टूबर के महीने में सामाजिक और पारिवारिक दृष्टिकोण से बेहतर संकेत है। हर मुसीबत में हर जगह परिवार कंधा से कंधा मिलाकर काम साथ खड़ा रहेगा, माता पिता का साथ मिलेगा, छोटे भाई बहन साथ खड़े रहेंगे, संतान पक्ष अनुकूल रहेगा। माह के आरंभ में चतुर्थ शुक्रदेव राशि तुला से भाग्य स्थान में संचरण करेंगे। लगन भाव में विराजमान बकरी शनिदेव की सप्तम दशि सप्तम भाव पर रहेगी। सप्तमे सूर्यदेव माह के उत्तरार्ध में अपनी नीच राशि तुला से संचरण करेंगे। राहुदेव महापनि कुटुंब भाव में विराजमान करेंगे। तो परिवार आपके साथ रहेगा, बस आपको परिवार के साथ खड़े रहना और माता के स्वास्थ्य को लेकर लापरवाही नहीं करना। छोटी छोटी बातों को लेकर तूल नहीं देना, वाद विवाद में नहीं पड़ना है। लेकिन छोटे भाई बहनों को कारोबार में सफलता मिलेगी। हाँ, छोटे भाई बहनों को स्वास्थ्य को लेकर परेशानी का संकेत है, उसमें आप लापरवाही नहीं करेंगे। दाम्पत्य जीवन में उठापटक का सामना नहीं करना पड़े तो व्यर्थ भय भ्रम से बाहर आए, फॉल्स इल्यूजन्स नहीं रखेंगे तो अच्छा रहेगा। वैसे नक्षत्र गण तो इस बात का संकेत दे रही कि थोड़ा सा संयम रखे, थोड़ा सा धैर्य रखे, अपनों को साथ लेके चले तो पारिवारिक उठापट से मुक्ति मिलेगी, परिवार में खुशी का वातावरण रहेगा और परिवार साथ बैठने का मौका भी मिलेगा, पारिवारिक संघर्ष से छुटकारा भी मिलेगा। बस खर्चों पर काबू रखना है, अपनों को साथ रखना है, अपनों से वार्तालाप या संवाद करते समय शालीनता का परिचय देना होगा। शैली, जो भाषा शैली वो बड़ी शालीनतापूर्ण है। धन का अपव्यय थोड़ा सा सोच समझ के करेंगे तो अच्छा रहेगा। अपनी चादर देकर पांव फैलाएंगे तो अच्छा रहेगा। स्वास्थ्य को लेकर लापरवाही नहीं करें, वाणी पर संयम रखें। संतान पक्ष आपके साथ करेंगे, संतान पक्ष पर थोड़ा सा आपको ध्यान देने की जरूरत है। इस महीने अशोभनीय और अमर्यादित भाषा पारिवारिक रिश्तों में दूरी लाएगी, बस इससे बचना है। परिवार साथ समय बिताने का मौका निकाले तो आपके लिए और अच्छा रहेगा। परिवार के साथ रहे, उनकी सुने, उनके साथ रहे, सारे कष्ट मिटेंगे। नमन है। आप युवा है, विद्यार्थी हैं, कामकाज, कारोबार, नौकरी और शिक्षा के दृष्टिकोण से अक्टूबर का महीना आपके लिए अच्छा संकेत दे रहा है। लगन भाव में अपनी मूल त्रिकोण राशि कुंभ में शनिदेव का संचरण, नवम भाव में स्व राशि तुला में शुक्रदेव का संचरण, इस बात का संकेत कि कामकाज, कारोबार, नौकरी, शिक्षा में आ रही अनावश्यक बाधा, परेशानियां से छुटकारा मिलेगा, लेकिन मेहनत भी है करनी पड़ेगी। आप सिविल सर्विसेज की तैयारी कर रहे हैं, कोई परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं, प्रतियोगिता की तैयारी कर रहे हैं, तो युवाओं के लिए अच्छा संकेत है, लेकिन अपनी जिद पर काबू रखना बहुत जरूरी है। आप अपनी कार्यशैली, अपनी जिद के कारण पारिवारिक और निजी कुटुंब के साथ तनाव हो सकता है, उससे बचना चाहिए। यदि आप कोई नया स्टार्टअप पारिवारिक रजामंदी शुरू करेंगे तो आपको अच्छा लाभ मिलेगा। मेहनत और परिश्रम से कैरियर संबंधी मसले हल होंगे, उच्च शिक्षा में पूर्ण सफलता मिलेगी, मनोनुकूल सब्जेक्ट चुनने का मौका मिलेगा। विद्यार्थियों के लिए अच्छा समय है, पढ़ाई में मन लगेगा, मेहनत का अच्छा फल मिलेगा, परिणाम बहुत अच्छे रहेंगे। देश विदेश में बाहर पढ़ने के जाने का सपना भी पूरा हो सकता है। तो अच्छा समय है, कामकाज, कारोबार, नौकरी, परिवार, शिक्षा, हर तरह से समय ठीक है। भयभीत होने की बस शालीनता का परिचय, भाषा शैली अच्छी होनी चाहिए, मर्यादाओं का पालन होना चाहिए। अब 3 अक्टूबर 2024 से शारदीय नवरात्रि प्रारंभ हो रहे हैं, तो अक्टूबर के महीने में आप चाहते हैं कि माँ भगवती की कृपा आपको मिले तो आप माँ कालरात्रि की पूजा करेंगे। नवरात्र के पहले दिन ही अपनी पूजा स्थान में अंगुष्ठ प्रमाण मूर्ति या पर माँ का श्री विग्रह तस्वीर के रूप में स्थापित करें। हर रोज श्रद्धापूर्वक नित्य कर्म में स्नान और ब्रह्म मुहूर्त में पंचोपचार पूजन करें, धूप दीप नैवेद्य पुष्प अक्षत अर्पित करें। सुधासन पर बैठ जाए। साढ़े तीन से साढ़े पांच के बीच में तीन माला ओम ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडाय विचे ओम काल रात्रि देवी नमः इस मंत्र की जात सिद्धि जी का स्तोत्र का पाठ करना बड़ा उत्तम रहेगा, यह अद्भुत रहेगा। हर रोज माई के श्री चरणों में केसर का तिलक करें और वो केसर का तिलक अपनी नाभि, अपने भाल और अपने जीभ पर जरूर लगाए। ये पूरे महीने आप ऐसा करेंगे तो आपके कष्ट और परेशानी छुटकर, विशेषकर नवरात्रों में तो जरूर करें, न मनाएं। कुंभ राशि वालों के लिए स्वास्थ्य की दृष्टि में अक्टूबर का महीना अनुकूलता का संकेत नहीं दे रहा है, लापरवाही नहीं करिएगा, क्योंकि लगन भाव में अपनी मूल त्रिकोण राशि कुंभ में वक्री और शनिदेव का संचरण है। पंचम भाव में 20 अक्टूबर अपनी नीच राशि कर्क में मंगलदेव का संचरण है। अष्टम भाव में सूर्यदेव, बुधदेव और केतुदेव का विराजमान होना इस बात का संकेत दे रहा है कि स्वास्थ्य को लेकर प्रिवेंशन बहुत जरूरी है। चाहे वो नर्वस सिस्टम हो, चाहे रक्त विकार हो, जॉइंट पेन हो, पैर हो, एड़ी में दर्द हो, नींद को लेकर हो, कोई इन्फेक्शन हो, चिकित्सा में लापरवाही नहीं करना भाई। हल्का भोजन करें, पचने में आसान वो भोजन करें और भोजन की शुद्धता पर ध्यान रखें। आहार विहार में बरती गई लापरवाही आपको महंगी पड़ सकती, यात्रा में चोट लग सकती, व्यापार में कोई धोखा कर सकता है, इसलिए संभल कर कदम बढ़ाइएगा। विशेष सावधानी है, कार्य क्षेत्र या व्यापार चौकस और सचेत रहना बहुत जरूरी। दूसरों पर अंधा विश्वास नहीं करें, अपने आसपास के वातावरण पर सजग रहे। दो के बीच में तीसरा आना पारिवारिक कलह का संकेत है, इसलिए अपनी दूसरों के साथ किस, अपने किसी भी कार्य में मध्यस्थता नहीं करने दे, ना दूसरे की किसी की मध्यस्थता आप करें। मर्यादा का पालन करें, शेयर मार्केट में जोखिम नहीं उठाएं और अनावश्यक खर्चे नहीं करेंगे तो अच्छा रहेगा। कामकाज, कारोबार, नौकरी, व्यवसाय, समाज, परिवार में अक्टूबर के महीने में परेशानी को निवारण के लिए सदानुसार गेहूं और गुड़ लगातार गौशाला में 9 दिन दान में देना उत्तम रहेगा नवरात्रों को। इस महीने पिता के चरण स्पर्श हर रोज करें। भगवान श्री हरि विष्णु के चरणों में शुद्ध देसी घी का दीपक जलाए, एक गुलाब का पुष्प अर्पित कर वहीं बैठकर ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः इस मंत्र का 108 बार जाप करेंगे, कष्ट परेशानियां दुखों में कमी आएगी। नमः। फिर दर्शकों मित्रों साथियों, कुंभ, कुंभ राशि वालों के लिए अक्टूबर का महीना कैसा रहेगा, नक्षत्र गणनाओं के आधार पर यह मेरा निजी आकलन था। न भय न भ्रम न भ्रांति न विवाद न तर्क, सेकंड ओपिनियन का अधिकार आपके पास था, आपके पास है और आप ही के पास रहेगा। मानो न मानो ये आपकी मर्जी। हाँ, आकलन मेरा था और मेरे से कोई भूल हो गई तो दोनों हाथ जोड़कर आपसे क्षमा मांगता हूँ। आप सुखी रहे, आप स्वस्थ रहे, समृद्धि से रहे। शनिदेव के चरणों में मेरी प्रार्थना न मना रहे। राजस्थान का हर व्यक्ति जानता है कि Daati Maharaj गायों से बहुत प्यार करते हैं, बेटियों से बहुत प्यार करते हैं। हजारों सैकड़ों बेटियों के लिए जीवन के लिए मैंने अपना संपूर्ण जीवन दिया है और ये मेरा शौक था, मेरी राष्ट्र की धरोहर थी और ये करना मेरा कर्तव्य और कर्म था। मैं आपको किसी वजह से नहीं सुना रहा हूँ, बस खाली बता रहा हूँ कि ये मेरा जीवन का लक्ष्य रहा है। मनुष्य हूँ और मानव होने के नाते मेरा कर्तव्य है कि मैं अपनी राष्ट्र की सेवा करूं। मैं इस राष्ट्र का नागरिक हूं। 30 सालों से मैं बेटी बचाओ और गौ सेवा में अपना जीवन इस राष्ट्र के साथ लगाया है। वर्तमान परिस्थितियां आर्थिक दृष्टिकोण से मेरी अनुकूल नहीं है। धन नहीं मांग रहा हूं कि मुझे आप पैसे दीजिए, नहीं, पहले भी कभी नहीं मांगा और अब भी मैं नहीं कह रहा हूं। और ये मेरा अहंकार नहीं है, क्योंकि धन को लेकर मैं राष्ट्र के सामने कभी नहीं आया था। हमेशा मैंने ये कहा कि साहब सेवा करिए आप, मैं भी सेवा करता हूं, आप भी सेवा करिए, धन नहीं चाहिए। लेकिन वर्तमान में जो आर्थिक परिस्थिति है वो मेरे को ये कहने के लिए मजबूर कर रही है कि शनिधाम गौशाला की गायें दुखी नहीं रहे, इसके लिए मुझे आपका सहयोग चाहिए। और सहयोग के लिए मैं स्वयं आपके साथ खड़ा हूं, आपकी समस्याओं के समाधान के लिए। भाई आप अपनी जन्म कुंडली का अवलोकन कराना चाहते हैं, आप अपनी जन्म कुंडली बनाना चाहते हैं, आपको बहुत सी चीजों की जानकारी चाहिए, तो मैं आपके साथ खड़ा रहूंगा, पूरे साल खड़ा रहूंगा, जब तक जीऊंगा तब तक खड़ा रहूंगा। नंबर आ रहा है, इन नंबरों पर संपर्क करिए, आप मेरे से बात करिए, लेकिन इसकी एवज में गायों के लिए चारे की व्यवस्था कर लीजिए। और इसीलिए मैंने कहा था कि भाई थोड़ा दिन इस समय मैं परेशानी में हूं और मेरी गायें चारों को लेकर थोड़ी सी परेशान हैं, ऐसा हृदय से आया। लोगों ने कहा कि राष्ट्र आपसे प्यार करता है Daati Maharaj, एक बार निवेदन करिए। तो मैं दान नहीं मांग रहा हूं, फिर भी मैं अभी भी मैं मेरा ये अहंकार नहीं है साथियों, मेरा राष्ट्र सर्वोपरि है। मैं ये नहीं कह रहा हूं, मैं ये कह रहा हूं मैं परिश्रम करूंगा आपके लिए और परिश्रम के एवज में गायों के लिए चारे की व्यवस्था करिए। शनि भगवान आपकी रक्षा करे और आपका जीवन सदा खुशियों से भरा रहेगा, ऐसा मेरा निवेदन। और वे लोग जो सक्षम है, सामर्थ्यवान है और जिन्हें Daati Maharaj के ज्योतिषीय समाधान की आवश्यकता नहीं, तो उनको मेरा प्रणाम। क्योंकि बहुत से लोगों को मैंने देखा है पिछले एक महीने में लगभग लगभग 20 से 25-50 लोग ऐसे भी हैं, मैं उन सब के प्रति अपना आभार प्रकट करता हूं और ये सहयोग मैं जीवन भर याद रखूंगा। मित्रों, समय ऐसा है कि मेरी परिस्थिति आर्थिक दृष्टिकोण से अनुकूल संकेत नहीं दे रही है, इसलिए मैंने राष्ट्र से कहा कि शनिधाम गौशाला में परेशानी नहीं चाहिए। सरकार सपोर्ट कर रही है, अपनी सीमाओं में रहते हुए जो सरकार करती है, लेकिन उससे पूरा नहीं पड़ता है, ये आप भी जानते हैं। शासन की अपनी एक सीमा है और अपनी मर्यादा है, और शासन के पास और बहुत से काम है, लेकिन फिर भी मैं आप सभी का धन्यवाद देते हुए हृदय से पुनः एक बार निवेदन करना चाहता हूं कि आपको लगता है कि दाती महाराज के साथ शनिधाम गौशाला में खड़ा रहना है, नंबर है, जरूर सहयोग करें। मेरा कोई दबाव नहीं है, प्रार्थना थी। ओम नमो नारायण, ओम नमो।